जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि अगर आप भी हरितालिका तीज का व्रत रख रही हो और अगर आपका पीरियड आ जाए तो आप हरितालिका तीज का व्रत रखें या नहीं रखें। साथ ही साथ बहुत से लोगों का सवाल होता है कि क्या पीरियड में पहली बार हरितालिका तीज का व्रत उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पीरियड में हरितालिका तीज का व्रत आपको कैसे करना है, पीरियड के कितने दिनों के बाद हरितालिका तीज व्रत की पूजा कर सकते हैं। संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो में आप लोगों को देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelukhabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, साल 2022 में हरितालिका तीज का व्रत 30 अगस्त को रखा जाएगा। यह व्रत 3 दिनों का होता है। पहला दिन नहाए खाए का, दूसरा दिन निर्जला व्रत का और तीसरा दिन पारण का होता है। 29 अगस्त को नहाए खाए होगा। इस दिन महिलाएं सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर पूजा पाठ करके शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण करेंगी। इस दिन आपको भूल कर भी खाने में मसूर की दाल, लहसुन, प्याज इत्यादि का सेवन नहीं करना है, इस्तेमाल नहीं करना है। दूसरे दिन यानी कि 30 अगस्त को आपको निर्जला व्रत रखना होगा और अगले दिन 31 अगस्त को पारण किया जाएगा व्रत का। लोगों का पहला सवाल होता है कि हरितालिका तीज का व्रत करे या ना करे अगर पीरियड में हो तो। दोस्तों, हरितालिका तीज का व्रत का नियम ही है कि एक बार इसे शुरू कर देने के बाद बीच में छोड़ा नहीं जाता है। बीच में छोड़ने से व्रत खंडित माना जाता है। तो अगर आप पीरियड में हैं या पहले दिन ही पीरियड आ जाए तो आपको व्रत छोड़ना नहीं है, व्रत आपको रखना है। हाँ, आपको हरितालिका तीज व्रत की पूजा छूकर नहीं करनी है, दूर बैठे आप मानसिक पूजन करें। और अगर आपने पूजन सामग्री तैयार कर ली है तो वो पूजन सामग्री घर में किसी अन्य सदस्य को दे दें कि आप पूजा इसका कर दीजिए। और घर में कोई सदस्य ना हो तो आप पड़ोस के लोगों को भी पूजा करने के लिए दे सकते हैं। बात आती है कि पीरियड के कितने दिनों के बाद आप पूजा कर सकती हैं। तो अगर आपका पांचवा दिन है तो आप पूजा कर सकती हैं। पांचवें दिन आप सुबह स्नान आदि कर ले, बाल धोकर स्नान करें, पूरी तरह शुद्ध हो जाए तो आप संध्या समय में पूजा कर सकती हैं। अगर आपको 5 दिन नहीं हुआ है तो आप पूजा की कोई भी सामग्री ना तो छुएं, ना पूजा स्थल पे जाएं। हाँ, पूजा जब हो रही हो तो आप वहाँ पर बैठकर पूजा देख सकते हैं, कथा का श्रवण कर सकते हैं। अब बहुत से लोगों का सवाल होता है कि क्या हरितालिका तीज व्रत में हमारा पीरियड चल रहा है, हम पीरियड से हैं, तो 16 श्रृंगार करें या ना करें। बिल्कुल आप 16 श्रृंगार करेंगी, क्योंकि यह व्रत सुहागिनों का होता है और सुहागिनों को 16 श्रृंगार इस व्रत में करना जरूरी होता है, चाहे आप पीरियड से ही क्यों ना हो।
अगर अभी तक आपने हरितालिका तीज का व्रत नहीं उठाया है और हरितालिका तीज का व्रत इस साल आप पहली बार कर रही हैं और पीरियड आ जाए तो व्रत उठाना चाहिए या नहीं? आपको बता दें कि वैसे तो व्रत को उठाना नहीं चाहिए, लेकिन हाँ, अगर आपको यह डर रहता है कि अगले साल मलमास लगेगा और इस साल पीरियड से हैं तो ना इस साल व्रत रख सकते हैं ना अगले साल रख सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों से पूछकर आप व्रत उठा सकती हैं। बात आती है दान कैसे करें। अगर आपने दान की सामग्री एकत्रित कर ली है, रख लिया है खरीद के, आप पीरियड से शुद्ध हो जाए, पूरी तरह पाँच या सात दिन हो जाए, तब आप उसे किसी पुजारी को दान में दे दें। तो दोस्तों, ये थे हरितालिका तीज व्रत में पीरियड से जुड़े कुछ सवालों के जवाब। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसके बावजूद अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी। Thanks.